बच्चों, हमने हमारा सेकंड चैप्टर उपभोक्ता के व्यवहार का सिद्धांत समाप्त कर लिया। अब हम बढ़ते हैं हमारे थर्ड चैप्टर की तरफ, जिसका कि नाम है उत्पादन और लागत। तो बच्चों, हमने हमारे सेकंड चैप्टर में उपभोक्ता के बारे में पढ़ा, उपयोगिता के बारे में पढ़ा, मांग के बारे में पढ़ा, मांग की लोच के बारे में पढ़ा। तो ये सभी चीज़ें उत्पादन से और लागतों से किस प्रकार से संबंधित हैं, ये हम पढ़ेंगे इस चैप्टर में। बच्चों, व्यक्ति क्या करता है, किसी भी वस्तु की क्या करता है, मांग करता है। क्यों करता है? क्योंकि वो वस्तु मनुष्य की आवश्यकता की संतुष्टि करती है। आवश्यकता की संतुष्टि करती है क्योंकि उस वस्तु में क्या होती है, उपयोगिता होती है। होती है नहीं होती है? तो मनुष्य उस वस्तु की मांग करता है। अब उस वस्तु का उत्पादन होगा तभी तो मनुष्य के द्वारा जो वस्तु मांगी जा रही है उसकी क्या होगी, पूर्ति होगी। तो ये पूर्ति किसके द्वारा की जाती है, उत्पादक के द्वारा की जाती है। उत्पादक उस वस्तुओं का उत्पादन करता है और मनुष्य को उस वस्तु की पूर्ति करता है, अर्थात उपलब्ध करवाता है। और फिर मनुष्य उस वस्तु को क्या करता है, उपभोग करता है और अपनी आवश्यकताओं की क्या करता है, संतुष्टि करता है। समझ में आ रहा है नहीं आ रहा? अब उत्पादक को भी जो वो उत्पादन करता है उसके लिए उत्पादन के साधनों की आवश्यकता होती है। जैसे कि आप जानते हैं एक फैक्ट्री है, उस फैक्ट्री में यदि कुछ भी बन रहा है, कुछ भी सामान बन रहा है, मानो ये पेन भी बन रहा है, तो इसके लिए बहुत सारे साधनों की आवश्यकता होगी। इसमें श्रम भी लगेगा, पूंजी भी लगेगी, मशीनरीज का भी प्रयोग होगा और इसके अलावा कच्चा माल भी लगेगा। तो ये सारे साधनों की आवश्यकता किसको होती है, एक उत्पादक को होता है। अब उत्पादक क्या करता है, उस उत्पादन के साधन वो फ्री में तो नहीं मिल जाएंगे, आसमान में से तो नहीं टपक पड़ेंगे। उसके लिए उत्पादन के साधनों की क्या देनी होती है, उत्पादक को कीमत देनी होती है। और जो वो उत्पादन के साधनों की कीमतें देता है वही क्या होती है, लागत कहलाती है। समझ में आ रहा है नहीं आ रहा? तो ये सारी चीज़ें आपस में लिंक्ड है कि किस तरह से उत्पादक द्वारा उत्पादन के साधनों का प्रयोग करके क्या की जाती है, उत्पादन किया जाता है और उस उत्पादन की पूर्ति की जाती है जिसे कि उपभोक्ताओं द्वारा मांगा जाता है। तो ये सारी चीज़ें अर्थव्यवस्था में चलती ही रहती हैं। तो हम इस चैप्टर में जानेंगे उत्पादन के बारे में कि उत्पादन किस तरह से उत्पादन के साधनों के द्वारा किया जाता है, उत्पादन फलन क्या होता है, उत्पादन फलन के कौन से प्रकार है, उत्पादन का क्या ट्रेंड रहता है, बढ़ता है घटता है, ये सारी चीज़ें हम इस अध्याय में अध्ययन करेंगे। फिर हम पढ़ेंगे लागतों के बारे में, जो उत्पादन के साधनों की कीमतें हैं जिसे कि हम लागतें कहते हैं, वो लागतों का क्या प्रकार होते हैं, लागतों के क्या ट्रेंड होते हैं, वो जानेंगे हम इस चैप्टर में। तो शुरू करें। तो सबसे पहले हम पढ़ेंगे उत्पादन का अर्थ। तो बच्चों, उत्पादन कहते किसे हैं? उत्पादन अर्थात होता है किसी भी वस्तु में उपयोगिता का सृजन करना, निर्माण करना या उपयोगिता में वृद्धि करना। जैसे खदान है, एक खदान में से यदि लोहा निकलेगा तो उस लोहे का एक मनुष्य के लिए कोई उपयोग नहीं है, जब तक कि उस लोहे से एक सुई से लेके बड़े बड़े हवाई जहाज नहीं बनाए जाते। उस लोहे का प्रयोग करके क्या कर, क्या करते हैं, सुई भी बनाई जाती है। विभिन्न प्रकार की वस्तुओं का निर्माण होता है, विभिन्न प्रकार की मशीनरीज बनती है, हवाई जहाज बनते हैं, बनते ही नहीं बनते, तो उससे क्या करते होता है, मनुष्य की आवश्यकताओं की पूर्ति होती है। तो क्या तात्पर्य यहाँ, लोहा जिसकी अभी तक कोई उपयोगिता नहीं थी, उसमें उपयोगिता का क्या कर दिया गया, सृजन कर दिया गया, निर्माण कर दिया गया, उसकी उपयोगिता में वृद्धि कर दी गई, जिससे कि मनुष्य की आवश्यकताओं की क्या हुई, संतुष्टि हुई। इसे ही हम कहते हैं उत्पादन। ठीक है बच्चों, यही यहाँ पर लिखा हुआ है कि उत्पादन का अर्थ क्या होता है। बच्चों उत्पादन को इंग्लिश में बोलते हैं हम प्रोडक्शन। आप इसके इंग्लिश कीवर्ड्स अच्छे से ध्यान रख लीजिए। उपयोगिता का सृजन, जैसा कि मैंने आपको बताया, उपयोगिता का सृजन, निर्माण करना, उपयोगिता में वृद्धि करना या उपयोगिता का निर्माण करना। जैसे लोहे का उदाहरण दिया कि लोहा एक मनुष्य के लिए अनुपयोगी है जब तक कि उसमें हम उपयोगिता ना डाल दें, उसकी उपयोगिता का निर्माण ना कर दें। ठीक है, इसके बाद है जैसे किसान के द्वारा, देखो यहाँ पर किसान का उदाहरण दे रखा है, किसान द्वारा अनाज उत्पादन, कारखाने में विभिन्न वस्तु जैसे कपड़े, मशीनरी, जूते आदि का उत्पादन, विभिन्न प्रकार की सेवाएं जैसे शिक्षा, चिकित्सा, परिवहन, ये सभी क्या है, उत्पादन। मैंने आपको लोहे का उदाहरण दिया था। अब जैसे किसान है, किसान जैसे ज़मीन रखी हुई है, एक बीज रखा हुआ है, वो क्या है, सब अनुपयोगी है। अब किसान द्वारा उस बीज को उस ज़मीन में उगा के, मेहनत करके क्या उगाई जाती है, फसलें उगाई जाती है, तो क्या हो जाता है, उत्पादन हो जाता है। ऐसे यदि हम फैक्ट्रीज़ में देखें, विभिन्न प्रकार के उत्पादन के साधन लगाए जाते हैं और जिसके द्वारा वस्तुओं का उत्पादन किया जाता है और वही उत्पादन हमारे क्या काम में आता है, हमारी आवश्यकताओं की संतुष्टि के लिए काम में आता है। तो उत्पादन का अर्थ आपको अच्छे से समझ में आ गया, किसी भी वस्तु में उपयोगिता का सृजन करना, निर्माण करना या उसकी उपयोगिता में वृद्धि करना। उपयोगिता में वृद्धि भी कर सकते हैं, मानो कोई वस्तु कम उपयोगी उसको और अधिक उपयोगी भी बना सकते हैं, तो उसे हम कहते हैं उत्पादन। जैसे कि गन्ना है, गन्ना वैसे ही खाने में काम में आता है, लेकिन हम गन्ने से क्या बना सकते हैं, चीनी, तो उसकी उपयोगिता में हमने और भी वृद्धि कर दी, तो वो भी क्या कहलाएगा, उत्पादन कहलाएगा। ठीक है बच्चों, अब आगे के लिए है कि उत्पादन उपयोगिता के सृजन की प्रक्रिया है जिसके द्वारा वस्तुओं और सेवाओं के प्रवाह के रूप में निर्माण किया जाता है। बच्चों एक होता है स्टॉक और एक होता है प्रवाह, जिसके बारे में हम पढ़ेंगे आगे। स्टॉक यानी क्या होता है, एक समय बिंदु में जो भी अर्थव्यवस्था में आर्थिक चर है उनका अध्ययन किया जाता है किसमें, स्टॉक में, और एक विशेष समय अवधि में जब अध्ययन किया जाता है तो वो कहलाता है प्रवाह। तो उत्पादन क्या होता है, एक समय बिंदु में भी तो नहीं होता, ये तो अनवरत चलने वाली क्या है, प्रक्रिया है, तो इसीलिए इसको क्या बोला गया है, प्रवाह। तो वस्तुओं और सेवाओं का जो उत्पादन किया जाता है उसे हम कहते हैं प्रवाह। क्या कहते हैं, प्रवाह में उसको शामिल किया जाता है। तो यहाँ पर कहा गया है कि उत्पादन उपयोगिता के क्या है, सृजन की प्रक्रिया। जैसे कि आपको बताया गया है कि उत्पादन के द्वारा उपयोगिता का सृजन, निर्माण और वृद्धि होती है, जिसके द्वारा वस्तुओं और सेवाओं के प्रवाह के रूप में निर्माण किया जाता है। वस्तुओं और सेवाओं का इसमें निर्माण चलता ही रहता है उत्पादन प्रक्रिया में। ठीक है बच्चों, इसके बाद है उत्पादन श्रम, पूंजी, भूमि, प्रबंधन, तकनीक तथा साहस या उद्यमशीलता की सहायता से किया जाता है, जिन्हें हम उत्पादन के साधन, आदा या पड़ते कहते हैं। देखो बच्चों, यहाँ पर क्या इंपॉर्टेंट चीज़ें बोली गई है जो कि आपको अच्छे से ध्यान में रखनी है कि उत्पादन करने के लिए, मैंने आपको बताया था ना कि उत्पादन ऐसे ही तो नहीं हो जाता, उत्पादन करने के लिए बहुत सारे किसकी आवश्यकता होती है, साधनों की आवश्यकता होती है, जिसमें कि यहाँ पर लिखे गए कौन कौन से साधन, श्रम की आवश्यकता होती है। जैसे हम एक किसान को ही लेते हैं, किसान क्या करता है, <clears throat> अनाज उगाता है, कहाँ पर, खेत में, तो वो बीज डालता है, उसके बाद उसकी जुताई करता है, बुवाई करता है, निराई करता है। तो ये सब करने के लिए क्या आवश्यकता होती है, किसान के श्रम की आवश्यकता होती है ना। इसके अलावा पूंजी, अब किसान को बीज खरीदनी है, मशीनरीज खरीदनी है, इसके अलावा वो सिंचाई करवानी होती है, उर्वरक डालता कर, डालता है, वो कीटनाशक डालता है, तो उसके लिए किसकी आवश्यकता होती है, उसको पूंजी की आवश्यकता होती है। पूंजी मतलब एक तरह से पैसा हो गया, पूंजी का पैसा भी होता है और मशीनरीज को भी हम किस में लेते हैं, पूंजी में ही लेते हैं। इसके बाद है भूमि, भैया अनाज उत्पादन करना है तो भूमि की आवश्यकता तो होगी होगी, आसमान में तो अनाज उत्पादन नहीं होगा तो एक भूमि की आवश्यकता होगी। प्रबंधन व तकनीक, भाई तकनीकी किस तरह से चाहिए किसान को कि भाई डिफरेंट डिफरेंट टेक्नोलॉजीज आजकल चल रही है कि किस तरीके से क्या अधिक उत्पादन किया जाए, तो ये तकनीकों का वो यूज़ कर सकता है। साहस और उद्यमशीलता, उसकी एक मेहनत भी होती है और उद्यमशीलता भी होती है कि सहायता से किया जाता है। तो ये जो सारे जो साधन हैं जो उत्पादन करने में लगते हैं उन्हें क्या कहते हैं, उन्हें कहते हैं उत्पादन के साधन। जो हमने अभी बात की ना कि जिनके द्वारा उत्पादन किया जाता है उसे हम कहते हैं उत्पादन के साधन। अब बच्चों इनके जो दूसरे नेम हैं वो भी आप अच्छे से समझ लीजिए, या फिर कहते हैं इनको आदा, या फिर कहते हैं पड़ते, और इंग्लिश में इसका बहुत इजी नाम है इनपुट्स। तो आपको याद होनी चाहिए कि क्या क्या नाम है। एक तो हो गए उत्पादन के साधन जो उत्पादन करने में काम में आते हैं, दूसरे हो गए इसको बोलते हैं हम आदा, पड़ते और इनपुट्स। आप इनपुट्स नाम याद कर सकते हैं, बहुत ईजी है कि उत्पादन में क्या चाहिए, इनपुट डालते हैं तभी तो क्या प्राप्त होता है हमें, आउटपुट मतलब उत्पादन प्राप्त होता है। आगे बच्चों समझ में, आगे हम देखते हैं कि कैसे उत्पादन के साधनों को यहाँ पर बताया गया है ताकि कि आपके दिमाग में अच्छे से ये क्या हो, रच बस जाए। वस्तुओं और सेवाओं के उत्पादन को क्या कहते हैं, प्रदा, निर्गत और आउटपुट। उसको आदा बोलते थे किसको, उत्पादन के साधनों को। और उत्पादन के साधनों के द्वारा हमें क्या प्राप्त होता है, उत्पादन के साधन हमने लगाए और उनके द्वारा क्या किया जाता है, उत्पादन प्राप्त होता है, तो वो कहलाता है प्रदा। उसे कहते हैं हम आदा, इसे कहते हैं हम प्रदा। उत्पादन के साधन को कहते हैं आदा और जो उत्पादन प्राप्त होता है उसे कहते हैं प्रदा। इसी प्रकार से उत्पादन के साधनों को कहते हैं आगत और उत्पादन जो प्राप्त होता है उसे कहते हैं हम निर्गत। आ रहा है बच्चों समझ में? और इंग्लिश में हम उत्पादन के साधनों को कहते हैं इनपुट्स और जो उत्पादन प्राप्त होता है उसे हम कहते हैं आउटपुट्स। इसे एक बहुत अच्छी चीज़ से हम समझ सकते हैं कि हमने उत्पादन के साधन लगाए, किसी भी वस्तु में का उत्पादन करने के लिए सबसे पहले क्या यूज़ किए जाते हैं? इनपुट्स या उत्पादन के साधन। और फिर उसके बाद ये प्रोसेसिंग चली, इनके द्वारा क्या हुई? प्रोसेसिंग हुई। उत्पादन के साधन जो लगे उस, इसको हमने इनपुट्स बोला। प्रोसेसिंग चली और उसके बाद हमें प्राप्त हुआ उत्पादन, ठीक है, जिसे हम बोलेंगे आउटपुट्स। आदा प्रदा इनपुट आउटपुट, ठीक है। तो उत्पादन के साधन जब लगाए जाते हैं तो उनके द्वारा प्रक्रिया चलती है। जैसे कि एक पेन का उत्पादन, जैसे मैं बार-बार एग्जांपल देती हूँ, अब इसके लिए प्लास्टिक की भी ज़रूरत हुई है, इसके अंदर यदि इंक लगा है तो इंक की ज़रूरत भी हुई है। सभी साधन के लिए भूमि, श्रम, पूंजी, प्रबंध, तकनीक, साहस, उद्यम सब चीज़ लगा। तो ये उत्पादन के साधन जब इकट्ठे किए गए, उनको प्रक्रिया में चलाया गया, तो उसके द्वारा इस पेन का उत्पादन हुआ। समझ में आ गया बच्चों? तो इस तरीके से ये क्या हुआ, उत्पादन के साधनों के द्वारा उत्पादन प्राप्त होता है, ठीक है। यहाँ पर आपको बहुत अच्छे से समझा रखे हैं उत्पादन के साधन पांच साधन होते हैं और ये बात बार-बार रिपीट होगी, इसीलिए आपको उत्पादन के साधनों को अच्छे से याद कर लेना है। कौन से हैं? भूमि, श्रम, पूंजी, तकनीक और उद्यमी। ठीक है बच्चों, समझ में आ गया। इसके बाद है उत्पादन फलन। हमने मांग फलन पढ़ा था, फलन पढ़ा था, फलन पढ़ा था ना हमने कि एक समीकरण होता है जिसमें जो कि किसको दिखाता है, संबंध को दर्शाता है। तो ये भी वहाँ पर फिर हमने उस संबंध में के हिसाब से मांग फलन पढ़ा था कि मांग फलन किसको बताता है, मांग को और कीमतों के मध्य संबंध को दर्शाता है। अब हम यहाँ पर पढ़ेंगे उत्पादन फलन। तो उत्पादन फलन किसके संबंध को दर्शाता है, क्योंकि फलन तो क्या करता है, संबंधों को ही तो दर्शाता है। तो उत्पादन फलन किस संबंध को दर्शाता है वो पढ़ेंगे हम यहाँ, ठीक है। तो वस्तुओं और सेवाओं की पूर्ति का कीमत से प्रत्यक्ष या सीधा संबंध होता है। यही पढ़ा था ना हमने कि वस्तुओं और सेवाओं की जो मांग है उसका किससे संबंध होता है, कीमतों से संबंध होता है। कीमतें कम होती है तो मांग मात्रा बढ़ जाती है, कीमतें बढ़ती है तो मांग मात्रा कम हो जाती है, यही पढ़ा था। अब वस्तु और सेवाओं की जो पूर्ति है, जो कि किसके द्वारा की जाती है पूर्ति, उत्पादकों के द्वारा, उसका भी मांग से संबंध होता है। किसी भी वस्तु की कीमत, उसका भी कीमतों से संबंध होता है। किसी भी वस्तु की कीमत यदि अधिक होती है तो उस वस्तु की पर पूर्ति क्या होती है, अधिक होती है। क्यों? क्योंकि उत्पादक जो है उत्पादन कर रहा है, उसको लगेगा कि मार्केट में ये चीज़ तो बहुत महंगी बिक रही है, तो हम उत्पादन कर लें और हमें क्या, हम क्या प्राप्त कर लें, लाभ प्राप्त कर लें। समझ में आया ना? तो कीमत यदि अधिक होती है तो उसकी पूर्ति क्या होती है, अधिक होती है, अर्थात उत्पादक के द्वारा उसकी अधिक वस्तुएं उत्पादित की जाती है। और यदि उसकी कीमतें क्या होती हैं, कम होती है, तो उत्पादक उसकी पूर्ति को कम कर देता है, अर्थात उसकी कम वस्तुओं का उत्पादन करता है। तो समझ में आ रहा है ना आपकी मांग और कीमत में कैसा संबंध था? विपरीत संबंध था कि कीमत कम होने पर मांग मात्रा बढ़ती है, कीमत बढ़ने पर मांग मात्रा कम होती है। लेकिन पूर्ति में और कीमत में कैसा संबंध है? सीधा संबंध है, अर्थात कीमत बढ़ने पर पूर्ति मात्रा बढ़ जाती है और कीमत घटने पर पूर्ति मात्रा बढ़ घट जाती है। आगे बच्चों समझ में, तो यहाँ पर यही लिखा हुआ है कि वस्तु और सेवाओं की पूर्ति का कीमत से कैसा संबंध होता है? सीधा संबंध होता है। कीमतें बढ़ने पर क्या होता है? उत्पादकों के द्वारा लाभ कमाने के लिए उस वस्तु की अधिक मात्राएं उत्पादित की जाती है, अतः अधिक पूर्ति की जाती है। समझ में आ रहा है? वस्तु और सेवाओं की पूर्ति उन वस्तुओं और सेवाओं की उत्पादन मात्रा पर निर्भर करती है। अब जो उत्पादक है उस वस्तुओं का उत्पादन करेगा और फिर उसकी क्या करेगा? पूर्ति करेगा। तो वो किसके, किस पर निर्भर करेगी? कीमत पर निर्भर करेगी। तो कीमत पर पूर्ति निर्भर करती है और पूर्ति किस पर निर्भर करती है? उत्पादन की मात्रा पर। उत्पादन करेगा तभी तो पूर्ति कर पाएगा उसकी। बच्चों यहाँ पर एक बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ आ रही है कि एक तो है उत्पादन और एक होता है पूर्ति। अधिकतर लोग क्या करते हैं, उत्पादन को और पूर्ति को दोनों का एक ही मतलब समझ लेते हैं कि जो वस्तुएँ उत्पादित की जा रही है, अ, किसी के द्वारा, व्यक्ति के द्वारा, उत्पादक के द्वारा, तो वही क्या होती है? पूर्ति। लेकिन दोनों में डिफरेंस होता है। क्या डिफरेंस होता है? मान लो कि एक किसान है, उसके पास पाँच बोरी गेहूं का उसने उत्पादन किया, तो वो तो क्या हो गया, उसका उत्पादन हो गया। कितना टोटल? पाँच बोरी गेहूं। अब वो एक बोरी गेहूं अपने लिए अपने पास रख लेता है और चार बोरी गेहूं क्या करता है, वो मार्केट में बेचने के लिए देता है। अर्थात चार बोरी गेहूं की क्या करेगा, वो पूर्ति करेगा। आ रहा है बच्चों समझ में? अर्थात उत्पादन मतलब जो हुआ है कुल उत्पादन, जिस जो कि उत्पादन के साधनों के को लगाकर जो उत्पादन किया गया है वो तो क्या हो गया, उत्पादन हो गया, ठीक है। लेकिन पूर्ति क्या हो गई, जिसे कि उत्पादक बेचने के लिए तैयार है, वो हो गई पूर्ति। आगे बच्चों समझ में, तो जो पूर्ति है वो किस पर निर्भर करेगी? उत्पादन पर निर्भर करेगी नहीं करेगी? उत्पादन जितना होगा उसी के हिसाब से तो क्या होगी, पूर्ति होगी। आगे बच्चों समझ में, तो यही यहाँ पर लिखा हुआ है कि किसी वस्तु और सेवाओं की जो पूर्ति है वो किस पर निर्भर करती है? कीमत पर सीधा संबंध होता है। और वो पूर्ति जो है वो किस पर निर्भर करती है? जो उत्पादन हुआ है उस पर भी निर्भर करती है। वस्तु और सेवाओं की पूर्ति उन वस्तु और सेवाओं के उत्पादन की मात्रा पर भी निर्भर करती है कि कितना उत्पादन हुआ है, उसी के हिसाब से तो क्या की जाएगी पूर्ति। भाई उत्पादन से ज़्यादा तो पूर्ति नहीं की जाएगी, भाई जितनी मात्रा स्टॉक है हमारे पास उसी के हिसाब से तो हम क्या करेंगे, पूर्ति करेंगे। उत्पादन का अर्थ स्टॉक भी कह सकते हैं कि भाई कुल कितना उत्पादन हुआ है। ठीक है बच्चों, आगे है वस्तुओं और सेवाओं के उत्पादन की मात्रा दो बातों पर निर्भर करती है।
अब बात ध्यान से सुनना, हमको संबंध पढ़ना है ना कि उत्पादन फलन क्या कहते हैं, कि यहाँ पर किन दोनों चीज़ों के बीच में संबंध बताया गया है। तो किसी वस्तु और सेवाओं के जो उत्पादन की मात्रा है, हमने बताया कि जो पूर्ति है वो उत्पादन की मात्रा पर निर्भर करती है। अब वो उत्पादन है वो किस पर निर्भर करता है? वो निर्भर करता है दो बातों पर। एक तो है उत्पादन के साधनों की कीमतें। पहली बात क्या है? उत्पादन के साधनों की कीमतें। यदि किसी उत्पादन के साधन है, मान लो एक श्रम ही है, श्रम कैसा हो गया? महंगा हो गया, तो महंगा होने पर उत्पादक को क्या लगेगा कि नहीं मैं तो इतना पैसा खर्च नहीं कर सकता, इतनी लागत नहीं लगा सकता, इसीलिए वो श्रम को कम खरीदेगा। खरीदेगा नहीं खरीदेगा? अब वो श्रम को कम खरीदेगा तो वो उत्पादन भी क्या कर पाएगा? कम कर पाएगा। अब इसका उल्टा हो जाता है, श्रम हो जाता है सस्ता, अर्थात श्रम जो मजदूरी दी जाती है श्रम को वो हो जाती है कम। तो उत्पादक सोचेगा भाई अधिक से अधिक श्रम लगा लेता हूँ और अधिक से अधिक क्या कर लेता हूँ, उत्पादन प्राप्त कर लेता हूँ जिससे मैं अधिक लाभ कमा लूँगा। तो फिर वो क्या करेगा, अधिक श्रम को अपने पास लगा लेगा। समझ में आ रहा है नहीं आ रहा? तो जैसे आप एक स्कूल, प्राइवेट स्कूल है, प्राइवेट स्कूल में क्या होगा, यदि टीचर्स सैलरी कम मांगने लग जाएंगे तो वो ज़्यादा टीचर्स लगा लेंगे। आ रहे बच्चों समझ में? अब टीचर्स ने अपनी सैलरी बढ़ा दी तो वो प्राइवेट स्कूल वाले क्या करेंगे, उन टीचरों को थोड़ा सा कम करके और जो जितना वो अप्रोप्राइट समझते हैं उतना ही लगाएंगे। कहने का तात्पर्य है उत्पादन के साधन की कीमतें यदि बढ़ जाती हैं तो क्या होता है, उत्पादन कम होता है। यहाँ पर मैं लिख देती हूँ कि उत्पादक के साधन, जैसे मैंने आपको श्रम का उदाहरण दिया था कि उत्पादन के साधन की कीमत यदि बढ़ गई तो कीमत बढ़ने पर क्या होगा, उत्पादनकर्ता को वो महंगा पड़ेगा साधन, महंगा पड़ेगा तो वो उसको कम लगाएगा, कम लगाएगा तो उत्पादन क्या होगा, कम लगेगा। भाई उत्पादन तो उसी हिसाब से लगेगा ना कि कितने साधन लगे हुए हैं, तो उत्पादन कम प्राप्त होगा। तो उत्पादन मात्रा पहली चीज़ किस पर निर्भर करती है, उत्पादन के साधनों की कीमतों पर, जो कि यहाँ पर लिखा हुआ है। दूसरा, उत्पादन के साधन और उत्पादन के बीच पाए जाने वाले मात्रात्मक संबंध पर। हमने पढ़ा था ना, एक तो होता है इनपुट जिसे हम कहते हैं उत्पादन के साधन, और दूसरा जो होता है वो होता है आउटपुट। आ रहा है बच्चों समझ में? तो इनपुट और आउटपुट मतलब कितना हमने उत्पादन के साधन लगाए और कितना हमें उत्पादन प्राप्त हुआ, अर्थात इन दोनों के बीच जो संबंध होता है उस पर निर्भर करती है उत्पादन की मात्रा। आगे बच्चों समझ में, उत्पादन की मात्रा दो चीज़ों पर निर्भर करती है, एक तो उत्पादन के साधनों की कीमतें क्या हैं, दूसरा है कि उत्पादन के साधन और उत्पादन की मात्राओं के बीच मात्रात्मक संबंध क्या है, अर्थात कितने साधन लगाए जा रहे हैं जिसके फलस्वरूप कितना उत्पादन प्राप्त हो रहा है। आगे बच्चों समझ में, आगे है विभिन्न आर्थिक चरों में परस्पर संबंध पाया जाता है। हमने बात की थी ना कि आर्थिक चरों में क्या पाया जाता है संबंध, जैसे कि हमने बहुत अच्छा उदाहरण देखा था, y is the function of x, x की अलग अलग वैल्यूज़ होगी तो y की अलग अलग वैल्यूज़ होगी, अर्थात y में और x में क्या पाया जाता है, संबंध पाया जाता है। फिर इसके आधार पर हमने मांग फलन पढ़ा था कि मांग फलन में वस्तुओं और सेवाओं की मांग और कीमत में होता है।
D is the function of P. मांग फलन पढ़ा था कि मांग किस पर निर्भर करती है, कीमत पर। और अभी हमने देखा कि पूर्ति फलन में वस्तु और सेवाओं की पूर्ति और कीमत पर, हमने बताया ना कि जो वस्तु और सेवाओं की पूर्ति भी किस पर निर्भर करती है, उस वस्तु की कीमत पर। कीमत अधिक होगी तो पूर्ति अधिक होगी, कीमत कम होगी तो पूर्ति कम होगी। तो इस प्रकार से जो पूर्ति है, जिसको हम बोलते हैं एस से सप्लाई, वो निर्भर करती है वस्तु की कीमत पर। मतलब मांग भी वस्तु की कीमत पर निर्भर करती है, लेकिन दोनों में ऋणात्मक संबंध होता है। पूर्ति भी वस्तु की कीमत पर निर्भर करती है, लेकिन दोनों में धनात्मक संबंध होता है। यही यहाँ पर लिखा हुआ है आगे। <clears throat> इसी प्रकार उत्पादन फलन में उत्पादन और उत्पादन में योगदान देने वाले उत्पादन के साधन एक दूसरे से संबंधित होते हैं। समझ में आया? अभी जैसे हमने बात की थी कि इसी प्रकार से उत्पादन के साधन और उत्पादन वो दोनों भी आपस में क्या होते हैं, संबंधित होते हैं। जैसे कि मांग और कीमत संबंधित होते हैं, पूर्ति और कीमत संबंधित होते हैं, उसी प्रकार से उत्पादन और उत्पादन के साधन भी एक दूसरे से संबंधित होते हैं। ठीक है, जिसे ही हम क्या कहते हैं, उत्पादन फलन, जिसके बारे में हम आगे देखेंगे। उत्पादन फलन ये हो गए हमारे भूमि, पूंजी, श्रम, तकनीकी, साहस, ये सारे हो गए हमारे इनपुट्स, जिसे हम क्या कहते हैं, उत्पादन के साधन। ठीक है, और इसके द्वारा हमें प्राप्त हुआ उत्पादन, तो इसे हम बोलते हैं आउटपुट्स। ठीक है, तो इन दोनों के बीच जो संबंध होता है, इनपुट्स के बीच और आउटपुट्स के बीच, उत्पादन के साधनों के बीच और उत्पादन के बीच, उसे ही हम कहते हैं उत्पादन फलन, प्रोडक्शन फंक्शन। इसको भी आप लिख लो, प्रोडक्शन, उत्पादन को हमने प्रोडक्शन बताया था ना, और हो गया फंक्शन। देखो बच्चों, हमने, आपने कंप्यूटर पढ़ा होगा, कंप्यूटर में हम कहते हैं ना, एक तो इनपुट्स होते हैं और फिर आउटपुट्स होते हैं। तो इनपुट्स मतलब देना, मतलब कमांड दी जाती है, फिर हमें उसके बाद क्या प्राप्त होती है, आउटपुट प्राप्त होता है। तो इसी प्रकार यह उत्पादन के साधन लगाए जाते हैं और फिर क्या प्राप्त होता है, उत्पादन, जिसे कि हम आउटपुट कहते हैं। ठीक है बच्चों, अब यहाँ पर उत्पादन फलन के बारे में और अच्छे से दे रखा है। अब इसकी डेफिनेशन देख लेते हैं कि उत्पादन के साधनों की मात्रा और उत्पादन के बीच पाए जाने वाले मात्रात्मक संबंध को ही हम क्या कहते हैं, उत्पादन फलन। यही यहाँ पर लिखा है, यह उत्पादन के साधनों की मात्रा और उत्पादन की मात्रा के मध्य संबंध को बताता है। क्या? उत्पादन फलन। जैसे कि मांग किसके बताता है, कीमत के, और मांग मात्रा के संबंध को बताता है। मांग फलन पूर्ति फलन किसको बताता है, पूर्ति और कीमत के संबंध को बताता है। उसी प्रकार से उत्पादन फलन उत्पादन के साधन और उत्पादन के मध्य पाए जाने वाले मात्रात्मक संबंध को दर्शाता है। ठीक है बच्चों, जैसे यहाँ पर लिख रखा है, देखो ये है उत्पादन फलन।
अच्छे से समझ लो, एग्जाम में पूछा जाता है उत्पादन फलन किसे कहते हैं, उत्पादन फलन की परिभाषा लिखिए, उत्पादन फलन के बारे में बताइए, उत्पादन फलन क्या है। तो आपको ये सारी चीज़ें अच्छे से समझ में आएगी तो आप इसको लिख पाएंगे। यह है हमारे सामने उत्पादन फलन। Q is the function of, function of के रूप में लिखते हैं एल के एन टी ई। तो आपको कुछ कुछ तो समझ में आ रहा होगा कि जो स्वतंत्र चर है वो तो कहाँ पर आते हैं, दाहिनी तरफ आते हैं, और जो परतंत्र चर है वो कहाँ आता है, बाईं तरफ आता है। तो यहाँ उत्पादन और उत्पादन के साधनों में स्वतंत्र चर क्या है, उत्पादन के साधन ही है, क्योंकि पहले उत्पादन के साधन लगाए जाते हैं तभी तो उत्पादन प्राप्त होता है, और उत्पादन के साधन यदि अधिक लगाए जाएंगे तो उत्पादन अधिक प्राप्त होगा, उत्पादन के साधन यदि कम लगाए जाएंगे तो उत्पादन कम प्राप्त होगा। तो उत्पादन के साधन क्या हो गए, स्वतंत्र चर हो गए, स्वतंत्र चर हो गए, इंडिपेंडेंट भी बोल सकते हैं हम किसको। और इनको लगाने के बाद जो हमें उत्पादन प्राप्त होता है वो डिपेंडेंट हो गया। आ रहा है बच्चों समझ में? तो एल के एन टी ई, जैसे मैंने आपको उत्पादन के पांच साधन बताए थे, तो ये सारे पांच साधन ही हैं। एल हो गया जो है हमारा लेबर, जिसे हम बोलते हैं लेबर, श्रम। के जो हो गया वो उसको वो डिनोट करता है पूंजी को। इसके बाद एन हो गया, एन करता है भूमि को। टी है, टी करता है टेक्निक्स, तकनीक को, और ई करता है एंटरप्रेन्योर अर्थात साहस को। आ रहा है बच्चों समझ में? तो इन पांच साधनों को लगाने के बाद हमें प्राप्त होता है क्यू, और क्यू डिनोट करता है उत्पादन को। आ गया बच्चों समझ में? तो इस तरीके से Q is the function of L K N T E. यहाँ पर आपको बताया भी गया है कि क्यू उत्पादन कैसा चर है, आश्रित चर है, परतंत्र चर है, जबकि ये सारे क्या हैं, इसको हम लिख सकते हैं, ये सारे हैं हमारे स्वतंत्र चर। ठीक है, यहाँ पर लिखा हुआ भी एल श्रम, के पूंजी, एन भूमि, टी तकनीक और ई साहस। ठीक है, अब एक एग्जाम्पल दिया हुआ है पचास बराबर function of five L ten K. तो आपको इससे क्या समझ में आ रहा है कि हाँ, किसी भी वस्तु का उत्पादन करने के लिए दो साधन लगे हुए हैं। एक तो लगा हुआ है एल, एल अर्थात श्रम लगी हुई है, और के, के अर्थात पूंजी लगी हुई है। कहने का तात्पर्य यहाँ पर यह है कि यदि इसको हम ऊपर एक बार और लिख लेते हैं, fifty function of five L ten K. ठीक है, तो कहने का तात्पर्य है कि श्रम की मात्रा कितनी, पाँच, और पूंजी की मात्रा कितनी, दस। आ रहा है बच्चों समझ में कि श्रम की मात्रा पाँच और पूंजी की मात्रा दस लगाने पर हमें उत्पादन प्राप्त हो रहा है पचास इकाई। क्या प्राप्त हो रहा है, पचास इकाई। आ गया बच्चों समझ में? तो ये हो गया हमारा उत्पादन फलन। उत्पादन, अब यदि हम मान लेते हैं कि उत्पादन के साधनों को हम क्या कर देते हैं, बढ़ा देते हैं, कोई और कॉम्बिनेशन ले लेते हैं, जैसे हम मान लेते हैं सात छः इकाई तो हो गई एल की और आठ इकाई हो गई के की। ठीक है, और इससे जो उत्पादन प्राप्त हो रहा है वो हमें चालीस हो रहा है।
तो ये भी क्या हो गया, उत्पादन फलन भी अलग अलग वस्तु के उत्पादन के अलग अलग उत्पादन फलन होंगे ना, और अलग अलग समय अवधि में भी क्या होगा, उत्पादन फलन अलग अलग होगा। यदि आप इसी, ये जो उत्पादन फलन अभी आप देख रहे हैं, मान लिया हमने क्या करा, इसमें तकनीक बदल दी, क्योंकि अभी जो उत्पादन फलन है, जो सम अल्पकालीन उत्पादन फलन है, इसमें अभी तकनीक स्थिर है। यदि हमने तकनीक बदल दी, भाई आपको पता है टेक्निक्स बदलने से क्या होगा, जो उत्पादन के साधन है उनकी उपयोगी, मतलब उनके द्वारा जो किया गया उत्पादन और अधिक बढ़ जाता है, तो टेक्निक्स बदलने से ये उत्पादन फलन ही क्या हो जाएगा, बदल जाएगा, बिल्कुल चेंज हो जाएगा। आ गया बच्चों समझ में? तो ये हो गया हमारा उत्पादन फलन, ठीक है। अब आगे आपके बुक में दे रखा है समान मात्रा या समोत्पाद। समान मात्रा समोत्पाद, समोत्पाद मतलब समान उत्पादन। अब देखो बच्चों, हमने अभी पढ़ा था कि दो वस्तुओं के जो संयोग हमने लिए, उत्पादन के साधनों के जो हमने संयोग लिए, उसके द्वारा हमें 50 उत्पादन प्राप्त हुआ। हमने पढ़ा 50 उत्पादन प्राप्त हुआ हमें, हमने ली 5 एल की मात्रा और 10 हमने ली के की मात्रा, 50 उत्पादन प्राप्त हुआ। अब हम 50 ही उत्पादन प्राप्त करना चाह रहे हैं और 50 उत्पादन प्राप्त करना चाह रहे हैं, तो उसके लिए हमें इन दोनों के संयोगों को क्या करना पड़ रहा है, बदलना पड़ रहा है, ताकि उत्पादन तो बराबर रहे, बस इनके संयोग क्या हो जाएं, बदल जाएं। फिर हम पे डिपेंड करता है कि हम श्रम को ज़्यादा काम में लेना चाहते हैं या पूंजी को काम में ज़्यादा लेना चाहते हैं, हम श्रम प्रधान तकनीक काम में लेते हैं या पूंजी प्रधान तकनीक काम में लेते हैं। जैसे हम ये मान लेते हैं, ये हमने कर दी चार, मतलब चार लेबर को काम में ले रहे हैं हम, तो हम क्या कर रहे हैं, जो हमारे पास जो श्रम की मात्रा है वो कितनी है, पाँच, हमने उसको कर दी कम, कर दी ना कम, तो हमारे पास ये ऑप्शन होगा कि हम इसको क्या कर सकें, बढ़ा सकें। हमने मान लिया ये बारह के कर दिया, आ गया, तो इसके द्वारा जो उत्पादन प्राप्त हो रहा है वो भी हमें क्या प्राप्त हो रहा है, पचास ही प्राप्त हो रहा है। आ रहा है बच्चों समझ में? तो इस तरीके से समान उत्पादन प्राप्त हो रहा है। आपको अंधिमान वक्र तो याद होंगे ही। अंधिमान वक्रों में हमने क्या पढ़ा था, बस बिल्कुल वैसा ही है, बस आप ये समझ लीजिए। अंधिमान वक्रों में हमने पढ़ा था कि दो वस्तुओं के विभिन्न संयोगों को दर्शाता है जिससे समान मात्रा में संतुष्टि प्राप्त होती है, जिनके प्रति उपभोक्ता क्या होता है, तटस्थ होता है। वैसा ही इसमें है कि इसमें दो वस्तुओं की जगह हम कर देंगे दो उत्पादन के साधनों के संयोगों को दर्शाता है जिससे समान उत्पादन प्राप्त होता है और जिसके प्रति उत्पादक क्या होता है, तटस्थ होता है। मतलब इसमें समान मात्रा में उत्पादन प्राप्त होगा। वही जैसे अंतिमान वक्र बनाया था ना हमने, इस तरीके से कि इसके विभिन्न बिंदुओं के प्रति उपभोक्ता क्या होता है, तटस्थ। तो इसी प्रकार से हमारा बनेगा ये समोत्पाद वक्र, जिसे हम बोलते हैं आई क्यू, आइसोक्वांट, ठीक है। अब ये वक्र है, इसके भी जो विभिन्न बिंदु हैं उसके प्रति जो उत्पादक है वो क्या करता है, समान उत्पादन प्राप्त करता है। चाहे ये वाला बिंदु है तो उस पर भी वही उत्पादन, जैसे हमने मान लिया पचास उत्पादन वाला है तो ये सारे बिंदु पचास उत्पादन करके देंगे। अब उत्पादक पे डिपेंड है कि वो कौन से बिंदु का चयन करता है, कौन से मतलब श्रम प्रधान तकनीक काम में लेता है या पूंजी प्रधान तकनीक। जैसे हम यहाँ पर एल ले लेते हैं, यहाँ पर हम ले लेते हैं के। अब इस तरह से हमें तीन बिंदु प्राप्त हो गए, ए बी सी। तो जो उत्पादक है वो ए बी सी तीनों के प्रति क्या होगा, तटस्थ। वो उस पर डिपेंड करता है कि वो तीनों में से किस बिंदु का चयन करता है जिसके द्वारा उसको केवल 50 उत्पादन ही प्राप्त होता है। तो ये होते हैं समोत्पाद वक्र। जैसे कि हमने क्या पढ़े थे, अधिमान वक्र। बस आपको डिफरेंस मैंने आपको बता ही दिया कि उसमें दो वस्तुओं के संयोग, इसमें क्या है, दो उत्पादन के साधनों के संयोग होते हैं। उसमें उपयोगिता क्या होती है, अधिकतम उपयोगिता समान प्राप्त होती है, इसमें उत्पादक समान प्राप्त होता है। ठीक है बच्चों, तो इस तरीके से फिर हमने उसमें पढ़ा था कि यदि एक वस्तु की मात्रा को हम बढ़ाते हैं तो दूसरी वस्तु की मात्रा का हमें क्या करना पड़ता है, त्याग, क्योंकि समान उपयोगिता प्राप्त हो। तो ऐसे ही इसमें है कि यदि इसकी हम मात्रा को बढ़ा रहे हैं, श्रम की मात्रा को, तो हमें पूंजी की मात्रा का त्याग करना पड़ेगा, तभी ही हमें समान उपयोग उत्पादन प्राप्त होगा। आगे बच्चों समझ में, तो इसे हम कहते हैं समोत्पाद वक्र। यहाँ पर ये लिखा है उत्पादन फलन का जो प्रतिनिधित्व करने का क्या है, ये वैकल्पिक उपाय। ये एक उपाय है जिसके द्वारा हम उत्पादन फलन को एक वक्र के रूप में दर्शा सकते हैं। समान मात्रा या समोत्पाद उत्पादन के दो साधनों के उन विभिन्न संयोगों को दर्शाता है जो समान मात्रा में उत्पादन करते हैं। जैसे मैंने आपको बताया दो उत्पादन के साधन है श्रम और पूंजी, उसके संयोगों को दर्शाता है जो कि समान मात्रा में उत्पादन करते हैं। अब यहाँ पर अलग-अलग इकाइयाँ हो सकती हैं, अलग-अलग इकाइयों के हिसाब से उत्पादन क्या रहेगा, 50 ही रहेगा। ठीक है, कॉम्बिनेशंस बनेंगे, यहाँ पर समूह बनेंगे। आगे है प्रत्येक समोत्पाद एक विशेष उत्पादन को दर्शाता है। जैसे हमने तटस्थ मानचित्र पढ़ा था कि अब ये समोत्पाद वक्र 50 को बता रहा है, ऊपर जाएगा तो क्या पता 100 उत्पादन हो, इससे ऊपर 150 हो, तो एक जो समोत्पाद वक्र है एक विशेष उत्पादन को दर्शाता है। आगे है उत्पादन के एक साधन को स्थिर रखकर दूसरे को बढ़ाने से क्या होगी, उत्पादन में वृद्धि होगी। यदि हमने एक साधन को, जैसे कि हमारा वक्र है, सॉरी, ठीक है बच्चों, ये हमने ए पॉइंट ले लिया, यहाँ हमारी है एल, यहाँ है ए के। यदि हम एक साधन की क्या कर रहे हैं, बढ़ा रहे हैं, यदि हमने इस साधन को बढ़ा लिया और इसको हम कम भी नहीं कर रहे हैं, ठीक है, ये हमारा चल रहा है, स्थिर है, तो उत्पादन बढ़ेगा नहीं बढ़ेगा, तो उत्पादक जो है वो अलग समोत्पाद वक्र पे पहुंच जाएगा, तो उत्पादन समान ही नहीं रहेगा। आ रहे बच्चों समझ में? तो एक साधन को बढ़ाने से क्या होगा, उत्पादन में वृद्धि होगी, अतः उत्पादक ऊंचे समोत्पाद वक्र पर पहुंच जाता है। ऊंचे पे पहुंच गया ना, क्योंकि हमने केवल एक साधन को बढ़ाया है, I Q one, I Q two, दूसरा साधन हमने स्थिर रखा है। इसीलिए हमें इसी समोत्पाद वक्र पर रखने के लिए यदि हम इसको बढ़ा रहे हैं तो हमें इसको क्या करना पड़ेगा, घटाना पड़ेगा।
आ रहा है बच्चों समझ में? अतः समोत्पाद प्राप्त करने के लिए एक साधन को यदि बढ़ाया जाता है तो दूसरे साधन को घटती मात्रा में त्याग करना होता है। समोत्पाद वक्र प्राप्त करने के लिए यदि एक को बढ़ाते हैं तो दूसरे साधन को हमें घटती हुई मात्रा में त्याग करना पड़ता है। इसीलिए ये समोत्पाद वक्र कैसे ढाल के होते हैं? ऋणात्मक। जैसे कि अंधीमान वक्र भी ऋणात्मक ढाल था, तो इसी प्रकार इसीलिए समोत्पाद वक्र के ढाल भी क्या होता है? ऋणात्मक ढाल का होता है। तो बच्चों समझ में आ गया ना आइसोक्वांट कर्व या समोत्पाद वक्र क्या होते हैं? समोत्पाद वक्र उत्पादन के साधनों को संयोग के दो उत्पादन के साधन के संयोग को दर्शाते हैं, जो कि उत्पादक को समान उत्पादन प्रदान करते हैं और इसके हर एक बिंदु के प्रति उत्पादक क्या रहता है? तटस्थ रहता है। यदि एक साधन को स्थिर रखकर दूसरे साधन को बढ़ाया जाएगा तो उत्पादक ऊंचे ऊंचे समोत्पाद वक्र पर पहुंच जाएगा। उसी समोत्पाद वक्र पर रहने के लिए एक साधन की मात्रा को यदि बढ़ाया जाता है तो दूसरी साधन की मात्रा को घटाना पड़ता है, इसीलिए समोत्पाद वक्र ऋणात्मक ढाल के होते हैं। आगे बच्चों समझ में, ठीक है। अब आगे देखें, आगे है उत्पादन फलन। तो उत्पादन फलन के दो प्रकार होते हैं। हमने उत्पादन फलन पढ़ लिया, उत्पादन और उत्पादन की मात्रा के बीच में जो संबंध, उत्पादन के साधन और उत्पादन के बीच जो मात्रात्मक संबंध पाया जाता है उसे ही हम उत्पादन फलन कहते हैं। अब समय अवधि के आधार पर उत्पादन फलन दो प्रकार के होते हैं। एक तो होता है अल्पकालीन उत्पादन फलन, जिसे हम बोलते हैं शॉर्ट टर्म प्रोडक्शन फंक्शन, और एक होता है दीर्घकालीन उत्पादन फलन, जिसे हम कहते हैं लॉन्ग टर्म प्रोडक्शन फंक्शन। यहाँ पर है अल्पकाल और दीर्घकाल के आधार पर उत्पादन फलन, अल्पकालीन उत्पादन फलन शॉर्ट टर्म प्रोडक्शन फंक्शन, दीर्घकालीन उत्पादन फलन लॉन्ग टर्म प्रोडक्शन फंक्शन। अब अल्पकालीन उत्पादन फलन में क्या होता है और दीर्घकालीन उत्पादन फलन में क्या होता है, इसके बारे में हम डिटेल में तो पढ़ेंगे कहाँ, नेक्स्ट पार्ट्स में। वहाँ आपको अच्छे से समझ में आएगा कि अल्पकाल में क्या हो रहा है और दीर्घकाल में क्या हो रहा है। और लेकिन यहाँ पर हम इसकी शॉर्ट जानकारी ले लेते हैं। सबसे पहले है हमारा अल्पकालीन उत्पादन फलन, जिसका कि दूसरा नाम है परिवर्तनशील अनुपातों का उत्पादन फलन। तो बच्चों ध्यान से सुनना, अल्पकालीन उत्पादन फलन हम समय को दो भागों में ले रहे हैं। एक तो अल्पकाल, अल्पकाल मतलब समय की छोटी अवधि, दीर्घकाल मतलब समय की लंबी अवधि। अब उत्पादन करने के लिए एक तो उत्पादन करता छोटा टाइम ले, एक साल दो साल, और एक एक ले जाए लंबी अवधि जिसमें पाँच साल दस साल। तो आप भी जानते हैं कि यदि एक उत्पादन को, उत्पादक को उत्पादन करना है तो उत्पादन के साधनों की आवश्यकता होगी। तो अल्पकाल में उत्पादन के साधन इतनी जल्दी अरेंज नहीं हो पाएंगे, उसके पास मान लो लागत ही ना हो उसको खर्च करने के लिए। लेकिन दीर्घकाल समय की लंबी अवधि होती है तो वो उत्पादन के साधनों को अरेंज कर सकता है। बहुत सारी चीज़ें बदल भी जाती हैं उत्पादन के साधनों में। यदि आप किसी फ्रेंड्स और रिलेटिव्स या किसी से मिलेंगे तो बहुत टाइम बाद मिलेंगे तो आप देखोगे कि उसका घर ही बदल गया है, उसका धंधा ही बदल गया है, वो बिल्कुल चेंज हो गया है, हो गया नहीं। और अल्पकाल में हम किसी से मिलते रहते हैं तो कुछ ज़्यादा हल्का फुल्का चेंज होता है तो वो हमें नज़र ही नहीं आता। तो आप बस इसी को ध्यान में रख लीजिए कि अल्पकाल में क्या होता है, समय की छोटी अवधि होती है, उत्पादन के सभी साधनों को बदलना संभव नहीं हो पाता। आ रहा है समझ में? तो इसमें क्या होता है, कुछ साधन तो स्थिर रह जाते हैं और कुछ साधन हो जाते हैं परिवर्तनशील। किसमें? केवल अभी हम अल्पकाल की बात कर रहे हैं, शॉर्ट टर्म की बात कर रहे हैं कि इसमें उत्पादन के सभी साधनों को परिवर्तित नहीं किया जा सकता क्योंकि ये समय की छोटी अवधि होती है। इसमें कुछ साधन तो स्थिर ही रह जाते हैं और कुछ साधन परिवर्तनशील हो जाते हैं। जैसे कि हम मान लें हमने एक फैक्ट्री खोली तो फैक्ट्री एक क्या है, भूमि पे हमने एक फैक्ट्री को लगा दिया। अब हमें उत्पादन बढ़ाना है तो बढ़ाने के लिए हम जो भूमि है उसको नहीं बढ़ा पा रहे, क्योंकि भूमि जैसा साधन क्या होगा, दीर्घकाल में ही बदला जा सकता है। हम उसमें बढ़ा सकते हैं श्रम को, हम और लेबर लगा सकते हैं और मजदूरों को उसके अंदर लगा सकते हैं। तो ये बात होगी अल्पकाल की। और दीर्घकाल में हम भूमि भी बदल सकते हैं, भाई अभी छोटी भूमि पड़ रही है तो हम कोई दूसरा प्लॉट लेके दूसरी फैक्ट्री कहीं लगा सकते हैं, और श्रम को तो बदल ही सकते हैं, पूंजी भी बदल सकते हैं। कहने का तात्पर्य है कि कुछ साधन क्या होते हैं, परिवर्तनशील होते हैं, और कुछ साधन कैसे होते हैं, स्थिर होते हैं। किसमें, अल्पकाल में। जबकि हम दीर्घकाल की जब बात करेंगे तो दीर्घकाल में तो सभी साधन कैसे होते हैं, परिवर्तनशील होते हैं, क्योंकि दीर्घकाल समय की क्या होती है, लंबी अवधि होती है। अल्पकालीन जो उत्पादन फलन है उसको जो दूसरा नाम दिया गया है वो दिया गया है परिवर्तनशील अनुपातों का नियम। यहाँ पढ़ पा रहे हो, परिवर्तनशील अनुपातों का नियम या परिवर्तनशील अनुपातों का उत्पादन फलन। क्यों? क्योंकि हमने बात की कि इसमें कुछ साधन तो कैसे होते हैं, स्थिर, और कुछ साधन कैसे होते हैं, परिवर्तनशील। अब हम साधन, जैसे हमने भूमि ले लिया तो भूमि तो हमारा स्थिर चला जा रहा है, लेकिन हम श्रम को क्या कर रहे हैं, बदलते चले जा रहे हैं। तो भूमि और श्रम के बीच में जो अनुपात है वो क्या होता चला जाएगा, बदलता चला जाएगा नहीं। जैसे कि हमने शुरू में उत्पादन प्रारंभ किया तो हमारे पास भूमि की पाँच मात्रा है और श्रम की एक मात्रा है। अब हमें लग रहा है कि हमें उत्पादन बढ़ाना चाहिए तो भूमि को तो हम बढ़ा ही नहीं पा रहे, ठीक है। तो हम किसको बढ़ा पा रहे हैं, केवल श्रम को, क्योंकि अल्पकाल में श्रम को बढ़ाया जा सकता है। तो पाँच और इसको हमने बढ़ा के कितनी कर दी, दो, पाँच, इसको बढ़ा के हमने कितनी कर दी, तीन। तो कहने का तात्पर्य ये भूमि तो हमारी क्या हुई, स्थिर साधन जो कि स्थिर ही रही, जबकि हमने इसको क्या कर दिया, परिवर्तनशील साधन, जो हमारा ये भूमि को हम एन और जो हमारा ये कौन सा साधन है, एल, ठीक है। तो ये हमारा परिवर्तनशील साधन है जो कि बढ़ता चला गया उत्पादन बढ़ाने के लिए अल्पकाल में। तो पहले अनुपात क्या था, पाँच अनुपात एक, अब इसके बाद अनुपात क्या हो गया, पाँच अनुपात दो, इसके बाद अनुपात क्या हो गया, पाँच अनुपात तीन। अर्थात जो साधनों के बीच में जो अनुपात है वो क्या होता चला गया, परिवर्तनशील होता गया। इसीलिए इसे परिवर्तनशील अनुपातों का उत्पादन फलन कहते हैं, क्योंकि इसमें कुछ साधन स्थिर होते हैं, कुछ साधन परिवर्तनशील होते हैं। उत्पादन बढ़ाने के लिए दोनों साधनों के बीच जो अनुपात है वो बदलता चला जाता है, इसीलिए इसका नाम परिवर्तनशील अनुपातों का उत्पादन फलन भी है। तो आशा है कि आपको अच्छे से समझ में आ रहा होगा अल्पकालीन उत्पादन फलन। अब इसको यहाँ पर देखते हैं, इसमें उत्पादन के साधन स्थिर और परिवर्तनशील दोनों होते हैं, दोनों तरह के साधन होते हैं। साधनों के अनुपात क्या होते हैं, बदलते रहते हैं। जैसे मैंने आपको एग्जाम्पल बताया ना, इसमें उत्पादन की तकनीक कैसी रहती है? स्थिर, क्योंकि तकनीक ऐसी चीज़ है जिसको कि हम दीर्घकाल में ही बदल सकते हैं। एक ही टेक्नोलॉजी से काम होता है तो वो अल्पकाल में ही होता है, तभी तो उत्पादन फलन बदल जाता है। किसमें? दीर्घकाल में, क्योंकि तकनीक क्या होती है? बदल जाती है। तो इसमें तकनीक स्थिर रहती है। इसका विश्लेषण हम किसके द्वारा करते हैं? परिवर्तनशील अनुपातों के प्रतिफल का नियम, जिसके बारे में हम नेक्स्ट वीडियोस में जानेंगे। तो परिवर्तनशील अनुपातों का नियम, क्योंकि इसमें अनुपात क्या होता है? बदलता चला जाता है, तो उसके द्वारा हम अल्पकालीन उत्पादन फलन को जानते हैं। ठीक है बच्चों, आगे है अल्पकालीन उत्पादन फलन को कई नामों से जाना जाता है। अल्पकालीन उत्पादन फलन के कई नाम, एक तो हमने जैसे देख ही लिया परिवर्तनशील अनुपातों का उत्पादन फलन, क्योंकि इसमें साधनों के मध्य अनुपात बदलता रहता है। अधिकतर इसके लिए काम में लेते हैं घटता हुआ सीमांत उत्पादन नियम, क्योंकि साधनों के मध्य क्या होता है? अनुपात बदलता रहता है, इसलिए जैसे जैसे उत्पादन करते हैं तो सीमांत उत्पादन घटता हुआ होता है, जिसके बारे में भी हम नेक्स्ट वीडियोस में जानेंगे। अभी के लिए आप केवल इसका नाम ध्यान रख लीजिए, घटता हुआ सीमांत उत्पादन नियम, ये इसका अगला नाम है। साधनों के परिवर्तनशील अनुपातों के प्रतिफल का नियम, ये सारे शब्द का इसके लिए प्रयोग किया जाता है। किसके लिए? अल्पकालीन उत्पादन फलन। जब आप पढ़ेंगे अल्पकालीन उत्पादन फलन में परिवर्तनशील अनुपातों के प्रतिफल का नियम, तब आपको ये नाम अपने आप ही क्लियर हो जाएगा कि क्यों इसको ये नाम दिया गया है। ठीक है बच्चों, तो अगला क्या है? अगला है दीर्घकालीन उत्पादन फलन, और इसको बोलते हैं स्थिर अनुपातों का उत्पादन फलन। दोनों में अंतर समझ में आ रहा है ना? अल्पकाल को परिवर्तनशील अनुपातों का नियम, दीर्घकाल को स्थिर अनुपातों का उत्पादन फलन। अब स्थिर अनुपातों का उत्पादन फलन क्यों बोलते हैं बच्चों? हम मैंने बताया आपको कि अल्पकाल में तो कुछ साधन स्थिर होते हैं, कुछ परिवर्तनशील होते हैं, जबकि दीर्घकाल में सभी साधन कैसे होते हैं? परिवर्तनशील होते हैं। तो सभी साधन यदि परिवर्तनशील होते हैं तो हम साधनों के अनुपात को समान मात्रा में क्या कर सकते हैं? बदल सकते हैं। जैसे कि मैंने आपको बताया भूमि, भूमि की पांच मात्रा काम में ली, ठीक है, तो श्रम की हमने मान लिया एक मात्रा काम में ली। तो यदि हम दीर्घकाल की बात करें तो हम भूमि को भी क्या कर सकते हैं? बढ़ा सकते हैं उतना ही जितना कि हम श्रम को। मान लो हम भूमि को दस कर सकते हैं और इसको दो कर सकते हैं। समझ में आ रहा है नहीं आ रहा? इसको पंद्रह कर सकते हैं, इसको तीन कर सकते हैं। हम इसके बीच में जो अनुपात है, पहले पाँच अनुपात एक था, फिर दस अनुपात दो है, पंद्रह अनुपात तीन है, तो तीनों में जो अनुपात है वो पाँच अनुपात एक है, है या नहीं है? तो इसीलिए इसे स्थिर अनुपातों का नियम भी कहते हैं, क्योंकि दीर्घकाल में सभी साधन परिवर्तनशील होते हैं। तो यहाँ पर ये लिखा है उत्पादन के सभी साधन कैसे होते हैं? परिवर्तनशील। दीर्घकाल समय की लंबी अवधि होती है, इसलिए तकनीक भी क्या हो सकती है? परिवर्तित हो सकती है। उत्पादन की तकनीक भी परिवर्तित हो सकती है। साधनों के मध्य जो अनुपात है वो कैसा रहता है? स्थिर रहता है। आगे बच्चों समझ में, इसका विश्लेषण पैमाने के प्रतिफल के द्वारा किया जाता है। अब पैमाने के प्रतिफल, जैसे उसका विश्लेषण तो परिवर्तनशील अनुपातों के नियम के द्वारा किया जाता है। जो दीर्घकालीन उत्पादन फलन है उसका विश्लेषण हम करते हैं पैमाने के प्रतिफल, जिसमें क्या होता है, उत्पादन के साधनों के मध्य जो अनुपात है वो समान रहता है और उसके द्वारा क्या उत्पादन होता है उसको हम देखते हैं। तो आगे बच्चों समझ में, तो इस वीडियो से हम हमने क्या जाना, उत्पादन की परिभाषा के बारे में जाना, उत्पादन के साधन के बारे में जाना, उत्पादन फलन के बारे में जाना, समोत्पाद वक्र के बारे में जाना, उत्पादन फलन के प्रकार अर्थात अल्पकालीन उत्पादन फलन और दीर्घकालीन उत्पादन फलन के बारे में जाना। तो आशा है कि आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। अब नेक्स्ट वीडियो में हम पढ़ेंगे कुल उत्पादन, सीमांत उत्पादन और औसत उत्पादन के बारे में कि ये तीनों की परिभाषाएं क्या हैं, इन तीनों के बीच में क्या संबंध होता है और ये किस तरीके से हमारे नियमों में काम आते हैं। तब तक के लिए आपको इस वीडियोस में जो भी डायग्राम बनाए गए हैं, जो भी एग्जाम्पल दिए गए हैं और जो भी बोर्ड पे लिखा हुआ है वो सभी आपको अपनी कॉपी में नोट करना है, अच्छे से समझना है, पढ़ते रहना है, बढ़ते रहना है। Thank you.